Hello and welcome my dear student. बेटा आज हम लोग बात करने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास चैप्टर फर्स्ट जो है साझेदारी खाते, और उसमें एक छोटा सा टॉपिक है जिसका नाम है पूंजी खातों के प्रकार। बेटा इस टॉपिक से कई बार प्रश्न पूछा गया है कि साझेदारी में पूंजी खाते कितने प्रकार के होते हैं या खातों को किस प्रकार बनाया जाता है। तो हम इसकी थोड़ी सी चर्चा करने वाले हैं आज की क्लास में कि साझेदारी खातों में जो पूंजी खाते होते हैं, अगर इंग्लिश में बोले जो कैपिटल अकाउंट होते हैं, वो कितने टाइप्स के हो सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं बेटा आज का टॉपिक, और हमेशा की तरह कॉपी और पेन लेकर बेटा आप बैठ जाना। ये है हमारे पास साझेदारी खातों की क्लास नंबर चार। उसके बाद वाली जो क्लास है क्लास नंबर पाँच, उसमें हम लोग सीखने वाले हैं profit and loss appropriation account कैसे बनाते हैं, लाभ हानि समायोजन खाता कैसे बनाते हैं, ये आप सीखेंगे इसकी अगली वाली क्लास में। तो आज बात कर लेते हैं कि साझेदारी में पूंजी खाते कितने प्रकार के होते हैं, साझेदारी में पूंजी खातों के प्रकार। तो बेटा यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा जो मैं आपको बातें बताने वाला हूँ। अगर कोई भी साझेदारी है और वहाँ पर हमें पूंजी खाता बनाना है, जिसे हम बोलते हैं कैपिटल अकाउंट बनाना है, तो पूंजी खातों के बेटा प्रकार होते हैं दो। एक को हम बोलते हैं बेटा स्थिर पूंजी, एक होती है बेटा हमारे पास परिवर्तनशील शील पूंजी। तो यानी कि साझेदारी में पूंजी खाते बनाने के बेटा आप ऐसे कह सकते हो दो विधियां प्रचलित हैं। एक स्थिर पूंजी विधि, स्थिर पूंजी विधि यानी कि फिक्स कैपिटल मेथड, क्या बोलते हैं हम इसे, फिक्स कैपिटल, और एक परिवर्तनशील पूंजी यानी कि फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। तो कुल मिलाकर फिर से एक प्रश्न बनेगा सबसे पहले कि साझेदारी में पूंजी खाते कितनी विधि से बनाए जा सकते हैं, साझेदारी में पूंजी खातों को कितनी विधियों से बनाया जा सकता है, कितने मेथड से बनाया जा सकता है। तो इसका आंसर होता है एक नंबर में साझेदारी में पूंजी खातों को दो विधियों से बनाया जा सकता है। एक का नाम है स्थिर पूंजी विधि और एक का नाम है परिवर्तनशील पूंजी विधि। स्थिर पूंजी विधि और परिवर्तनशील पूंजी विधि। स्थिर पूंजी विधि का मतलब होता है फिक्स कैपिटल मेथड।
और परिवर्तनशील पूंजी विधि का मतलब होता है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड, यानी कि साझेदारी में पूंजी को दो प्रकार की विधियों से बनाया जा सकता है, एक स्थिर पूंजी विधि से और एक परिवर्तनशील पूंजी विधि से। अब बारी आई सर ये स्थिर पूंजी विधि क्या है और परिवर्तनशील पूंजी विधि क्या है, तो समझ लो बेटा। आते हैं सबसे पहले स्थिर पूंजी पर, जिसे हम बोलते हैं बेटा फिक्स कैपिटल, स्थिर पूंजी विधि। साझेदारी में पूंजी खाते बनाने के लिए दो प्रकार की विधियों का प्रयोग किया जाता है। एक का नाम क्या है बेटा? स्थिर पूंजी विधि, मेरे साथ साथ बोलो स्थिर पूंजी विधि, और एक बेटा के पास क्या होती है? परिवर्तनशील पूंजी विधि। स्थिर पूंजी विधि, परिवर्तनशील पूंजी विधि। देखो बेटा आपको लगेगा कि सर हम तो बोर हो रहे हैं, लेकिन बेटा कभी-कभी पढ़ने के लिए थोड़ा सा बोर होना पड़ता है। आप ये मानकर चलो बेटा आप ट्यूशन में बैठे हो, वहां पर भी अगर आपके सर आपको लिखवाते तो भी आपको लिखना पड़ता, ठीक है भाई। तो प्लीज मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट जरूर है कि कॉपी पर मेरे साथ साथ चीजों को लिखते हुए रहा करो कि पूंजी विधि या सॉरी बेटा क्या बोल रहा हूँ कि पूंजी सॉरी खाते बनाने की या पूंजी खाते बनाने की कितनी विधियां होती हैं, एक स्थिर पूंजी विधि होती है और एक परिवर्तनशील पूंजी विधि होती है। अब जो ये स्थिर पूंजी विधि है ये क्या है बेटा, इस विधि के अंदर इस विधि के अंदर दो प्रकार के खातों को बनाया जाता है। पेपर में प्रश्न आएगा स्थिर पूंजी विधि में कितने खाते बनाए जाते हैं, तो स्थिर पूंजी विधि में बेटा अब हम किस पर आ गए, स्थिर पूंजी विधि पर। स्थिर पूंजी विधि में दो प्रकार से खाते बनाए जाते हैं। एक का नाम होता है बेटा पूंजी खाता, एक हम क्या बनाते हैं बेटा इसमें, पूंजी खाता। स्थिर पूंजी विधि में एक क्या बनाया जाता है, पूंजी खाता, और दूसरा क्या बनाया जाता है बेटा, एक तो पूंजी खाता हो गया, एक बेटा इसके अंदर बनाया जाता है चालू खाता, चालू खाता। तो पेपर में प्रश्न आएगा कि बताओ स्थिर पूंजी विधि में कितने प्रकार के खाते बनाए जाते हैं, स्थिर पूंजी विधि में कितने प्रकार के खाते बनाए जाते हैं, तो आपका आंसर होगा स्थिर पूंजी विधि में दो प्रकार के खाते बनाए जाते हैं, एक पूंजी खाता और एक चालू खाता। इसे रट दो, पेपर में कई बार प्रश्न पूछा गया कि स्थिर पूंजी विधि अगर है, आपकी पूंजी विधि स्थिर वाली है, तो उसमें कितने खाते बनेंगे, पूंजी खाता बनेगा और एक क्या बनेगा, चालू खाता बनेगा। अब बारी है सर ऐसा क्यों, थोड़ा समझाने की कोशिश करो। देखो बेटा इस विधि का नाम है स्थिर पूंजी, मतलब जो आपकी पूंजी है, पूंजी सब जानते हैं बेटा कैपिटल, जो पैसा हम बिजनेस में लगाते हैं उसे पूंजी बोलते हैं बेटा, है ना, कैपिटल बोलते हैं। तो इस विधि में हम क्या करते हैं कि जो आपकी पूंजी है, आपकी कैपिटल, वो फिक्स रखते हैं, उसमें कोई चेंज नहीं होता, वो स्थिर रहती है। और आपको कुछ सैलरी मिली है, आपको कुछ ब्याज मिला है, आपको कुछ प्रॉफिट मिला है, वो कुछ भी हम पूंजी के अंदर नहीं जोड़ते, पूंजी बिल्कुल स्थिर रहेगी, जैसा पैसा आपने लगाया बस वही रहेगा। आपको कुछ, मैंने बोला आपको कुछ लाभ मिला या आपको कुछ हानि हुई, आपको कुछ ब्याज मिला, कुछ सैलरी मिली, इनमें से कुछ भी आइटम को हम मालिक की पूंजी में नहीं जोड़ते हैं।
पूंजी कैसे रखते हैं? पूरे साल स्थिर रहती है, पूंजी में कोई परिवर्तन नहीं होता। इसलिए क्या करते हैं, जैसे मान लो किसी पार्टनर को कुछ वेतन मिला, क्या मिला? वेतन। तो उस वेतन को पूंजी खाते में नहीं लिखेंगे, किसमें लिखेंगे? चालू खाते में लिखेंगे। अगर किसी पार्टनर को कुछ ब्याज मिला, या कह सकते हैं किसी पार्टनर को क्या मिला बेटा? पूंजी पर ब्याज मिला, पूंजी पर ब्याज मिला, तो ये भी कहाँ पर आएगा बताओ? ये भी आएगा भाई किसमें? चालू खाते में। किसी पार्टनर को क्या मिला? कमीशन मिला, कमीशन मिला, तो कमीशन भी कहाँ पर आएगा? पूंजी खाते में। पार्टनर को लाभ मिला, तो लाभ भी कहाँ पर आएगा? सॉरी, चालू खाते में। तो क्या होगा, स्थिर पूंजी विधि के अंदर क्या होता है, अगर पार्टनर को कुछ भी दिया जाता है, चाहे वो वेतन हो, चाहे वो उसकी पूंजी पर ब्याज हो, चाहे वो कमीशन हो, चाहे वो लाभ हो, पार्टनर को, साझेदार को कुछ भी दिया जाना है स्थिर पूंजी विधि के अंदर, तो वो किसमें दिया जाता है? चालू खाते में दिया जाता है। किसमें दिया जाता है बेटा? चालू खाते में दिया जाता है। अब बारी आई सर जो पूंजी खाता है इसमें क्या आता है? इसमें सिर्फ क्या आएगा, अगर कोई पार्टनर, कोई साझेदार कुछ और पूंजी ले आया, अतिरिक्त पूंजी ले आता है, तो बस वही चीज आएगी किसमें? पूंजी खाते में। या किसी पार्टनर ने क्या किया, अपनी पूंजी का आहरण कर लिया, पूंजी का आहरण यानी कि पूंजी को परमानेंटली बिजनेस से निकाल लिया। या तो पूंजी को बिजनेस से निकाल लो या और अतिरिक्त पूंजी ले आओ, तो बस दो ही आइटम आते हैं पूंजी खाते में, और बाकी सारे आइटम कहाँ पर आते हैं? चालू खाते में। कौन सी विधि में? स्थिर पूंजी विधि में। तो पेपर में एक प्रश्न कई बार पूछा जाता है कि ये बताओ स्थिर पूंजी विधि में कितने खाते बनाए जाते हैं, तो इसका आंसर हुआ स्थिर पूंजी विधि में दो खाते बनते हैं, पूंजी खाता, चालू खाता। अब दूसरा प्रश्न क्या आता है कि स्थिर पूंजी विधि के अंतर्गत पूंजी खाते में क्या-क्या चीजें आती हैं। स्थिर पूंजी विधि में पूंजी खाते में क्या आएगा? सिर्फ अतिरिक्त पूंजी या पूंजी का आहरण, अतिरिक्त पूंजी या पूंजी का आहरण। या तो पूंजी लगा दो लाकर तो पूंजी खाते में जोड़ दी जाएगी, या पूंजी का निकाल लो बेटा तो पूंजी खाते से घटा दी जाएगी। तो पूंजी खाते में सिर्फ दो ही चीजें आएँगी, अतिरिक्त पूंजी या पूंजी का आहरण। बाकी सब वेतन, वेतन या पूंजी पर ब्याज या उसे कमीशन मिला है या लाभ मिला है या और कुछ भी मिला है, पार्टनर को कुछ भी दिया गया, वो सब उसके कौन से खाते में आएगा? चालू खाते में। और चालू खाते को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? करंट अकाउंट। क्या बोलते हैं बेटा? Current account. तो कैपिटल अकाउंट में सिर्फ दो ही बातें आएँगी, अतिरिक्त पूंजी जिसे इंग्लिश में बोला जाता है एडिशनल कैपिटल, या पूंजी का आहरण यानी withdraw of capital, withdraw of capital, capital को निकाल लेना, पूंजी को निकाल लेना। ये तो रही स्थिर पूंजी विधि। दूसरी विधि कौन सी होती है बेटा? दूसरी होती है परिवर्तनशील, परिवर्तनशील पूंजी विधि।
ये जो परिवर्तनशील पूंजी विधि है, इसमें क्या आता है भाई? परिवर्तनशील पूंजी विधि में क्या आता है, इसमें कितने खाते बनते हैं? तो सबसे पहली बात, परिवर्तनशील पूंजी विधि में सिर्फ एक ही खाता बनता है, जिसका नाम क्या होता है बेटा? पूंजी खाता। परिवर्तनशील पूंजी विधि में सिर्फ एक खाता बनता है और उसका नाम क्या है? पूंजी खाता, कैपिटल अकाउंट। सिर्फ एक ही खाता बनेगा, पूंजी खाता। स्थिर पूंजी विधि में दो खाते बनेंगे, जबकि परिवर्तनशील पूंजी विधि में सिर्फ एक खाता बनेगा और उसका नाम क्या रहेगा? पूंजी खाता। और इसी में सब कुछ आएगा, इसी में क्या आएगा? सब कुछ। अगर हमने वेतन दिया है तो वो भी पूंजी खाते में लिख देंगे। भाई पार्टनर को वेतन मिल गया, उसकी पूंजी बढ़ गई। उसे कुछ लाभ मिला है तो भी पूंजी खाते में, उसकी पूंजी पर कुछ ब्याज मिला है, पूंजी पर ब्याज मिला है तो वो भी पूंजी खाते में आएगा। या वो अतिरिक्त पूंजी लेकर आ गया है वो भी पूंजी खाते में आएगा। या उसने पूंजी का आहरण कर लिया है वो भी पूंजी खाते में आएगा। तो बात ये हुई, स्थिर पूंजी विधि में दो अलग-अलग खाते बनाए, एक खाते में सिर्फ पूंजी का लाना और पूंजी का विड्रॉ ये लिखा है, और दूसरे खाते में बाकी सारी चीजें लिखी हैं। जबकि परिवर्तनशील पूंजी विधि में इसमें सिर्फ एक खाता बनेगा, पूंजी खाता, और उसी ही में सारे आइटम लिख दिए जाते हैं। तो पेपर में प्रश्न बहुत आता है पूंजी खाते से संबंधित, उसे आपको तैयार कर लेना है। देखो थोड़ा मैं पढ़कर भी सुनाता हूँ हमने क्या लिख रखा है अपने नोट्स के अंदर जो आपके ग्रुप पर आए हुए हैं। साझेदारी के अंतर्गत पूंजी खातों को दो प्रकार से बनाया जा सकता है, स्थिर पूंजी खाता या परिवर्तनशील पूंजी खाता। आगे बता रखा है स्थिर पूंजी खाते की स्थिति में, स्थिर पूंजी खाते की स्थिति में साझेदारों को दो, साझेदारी में दो खाते बनाए जाते हैं, उनकी चालू खाता तथा चालू खाता और पूंजी खाते में केवल दो खाते बनाए जाते हैं। थोड़ा गड़बड़ हो गया लिखने में, एक चालू खाता और एक पूंजी खाता। बता रखा पूंजी खाते में केवल अतिरिक्त पूंजी तथा पूंजी को निकालना ही दर्शाया जाता है, अन्य सभी मदों को जैसे पूंजी पर ब्याज, लाभ, आहरण इत्यादि चालू खाते में दर्शाया जाता है। परिवर्तनशील पूंजी खाते की विधि के अंतर्गत केवल एक ही खाता बनाया जाता है जिसे पूंजी खाता कहते हैं। इसी के अंतर्गत सभी मदों को दर्शाया जाता है या सभी चीजों को शामिल किया जाता है। तो स्थिर पूंजी विधि में दो खाते बनेंगे, जबकि परिवर्तनशील पूंजी विधि में सिर्फ एक खाता बनेगा और उसी के अंदर सारे आइटम को लिख दिया जाएगा। अब नेक्स्ट क्लास हमारी होगी और उसकी जो क्लास हम करने वाले हैं वो आपके पास होगी profit and loss appropriation account, यानी कि लाभ हानि समायोजन खाता, क्लास नंबर पाँच।